वाहिदे के तमाम दावे रेत की दीवार साबित हुए यह गलत बात है इन चीजों पे अभी इस्यूज आ गोई तो कोई बात नहीं हमने कौन सा देना था हम तो डिसकांट प्राइस के लिए भी हमारे दम तो मैंटली सेट नहीं थे कि हमने पैसे देने आज इसको जैसे इंडिया रिफाइन करके यॉरप को दे रहा है हम भी उसको चीज़ते और उसका काफी बेनिफिट भी होता लोरेड भी होता जमुरिया देखनी है ना वह साथ ही इंडिया गठाव है वह शरी शरी निजाम नहीं है वह जालमाना निजाम है ठीक है कर नहीं हां अब बात सुने अफगानिस्तान को छोड़तें बंगला देश के रिलेश उसके भी देखन से घरदेश मान होता हैं। हमें डिसकाउन्ट मिला है हमें डिसकाउंट बैसका शूर म्चा रहे हैं भारत से और पाकिस्तान से वीडियोज बनाबना के देहों जी देहों ये तो इंडियने ऑра है है और ने थे रश्या से लिया है और यह ने कोई डिसकाूट भी डिया तो बाई कोई सा भी ओई है ओई तो है ना मतलब हमें थो ओई नहीं हो चाहे रशियन हो और जहां तक फुल प्राइस की बात की हमने कौन सा देना था हम तो discounted price के लिए भी हमारे था हम तो mentally set नहीं थे कि हमने पैसे देने अगर वो रशिया वाले ये बात करके खुश हो रहें कि पाकिस्तान को उन्होंने full price में oil दे दिया है तो खुश हो जाने दीजे ना उनको फुल प्राइस हम इतना रुला रुला के देंगे कि उनको मज़ा नहीं आना पैसे का लेकिन आद जो है वो सारी चीजे सामने आ रहे हैं आपे बारे में क्या कहना स्काहिंगे आपके प्राइम मिनिस्ट साहिब आपके ट्वीड कर लेते हैं और उसको पता भी नहीं है कि मैं जो ट्वीड कर रहा हूं ये अगनिस्ट जाएगा वाई सब अमरिका क्या कोई भी लाए हैं और इसके बार आप देखिये रश्या का क्लें क्या रश्या ने क्लेरिफाय कि रषया कि पाकस्तान इट नाद रिसीव एनी स्पैसिल डिस्डिस्कांट अंधी पर्चेस अगरेमेंट तो पाक्स्तान के प्राइम मिनिस्ट्र अप्राइम बहुत बोला कि मैं जिज तो बोला यह जाता है कि इंडिया ने जो आइल एक्सपोर्ट किया है यह को बहां से यह ने दिया है किसको पाकिस्तान को इस पाकिस्तान को बड़ाबर किसे देना रशीया से बड़ी दूम थी कि अंके साथ रिलेशन भी बेहतर हो और यहां पर सस्ता होगा पैट्रोल अने के बार का सस्ता हो नकिवान भी आ पता है उन्होंने अफिशिल दे दिया यह सब प्रॉप गंडा अरे हैं सब कुछ पता है एक टोपी ड्रामा खेला गया जी यह होगा फ़लान होगा आपको पता है लेक्शन आरी होना कुछ भी नहीं है आपको पता है सब को पता है जम्हुरिया देखनी है ना कि साथ ही इंडिया वैठा है हम उसको दुश्मन मुलग कहते हैं सब कुछ कहते हैं देखें आज कहां तर रस्ते दिया ना अपने बाइव पर हमले जो कियों को है हम नहीं बेस दी अब वहां पर इंवेस्टमेंट भी इंडिया जाके कह रहा है अफगानिस्तान के अंदर उनकी आर्मी को ट्रेंड कर रहा है यह भी तो देखो अगर उसने इंवेस्टमेंट की एफ इंडिया ने त तालबान के साथ जो रिलेशन है क्या बेहतर नहीं है यार तालबान को तो सैड़ पर छोड़tawa किसी को मानते वो नहीं बताना ना वो एक अलागबाद हो लो लागबाद है चलो छोड़े हैं वो जो भी हो एक हमारे साथ ही बंगलादेश से लिए मैं उसका स्बूँ जिए आजम ने ये जलसे में कहा था कि अगर मुझे पहले पता होता ना कि ये मेरे मदल सिक्के मैंने कोटे जे में डाली है तो मैं जनाबे लिए इनको कभी भी वो उन्होंने बिल्कुल बात गी थी लेकिन उन्होंने बंगालियों का जिकर नहीं थी